सुनिए विजयपूर विदानसभा मुद्दो पर क्या बोली कॉंग्रेस कर अहल ब्लॉक अधियक्ष्य प्रताप सिंग कुश्वहा जहाँ आज कॉंग्रेस से ब्लॉक अधियक्ष्य प्रताप सिंग ने चर्चा करते हुए बताया किस बार मंद्विदेश में कॉंग्रिस की पूंड बहुमत की सरकार बनने जा रही है बाजपा के बिश्चाचार से आम जंता तरस्त है लगातार फरजीवाडू के सिरीस मंद्विदेश में चल रही है पर्टवारी फरजीवाड़ा, सिक्षक फरजीवाड़ा, पुलिस अरक्षक फरजीवाड़ा और तमाम व्यापम कांज इस बार बीजेपी सरकार को प्रदेश से विदा कर देगी कॉंग्रेस की लहर का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि चुनाफ से पहले ही बीजेपी की नेता और विधायक पार्टी छोड़ने लगे हैं आज मेरे को चैनल के माध्यम से बोलने का अफसर दिया और मैं आगे आने वाला गणेश चतुर्ती की पर्व छेत्री जनता का अबहर व्यक्त करता हूं और आशा करता हूं इस वर से कि वह खुसाली छेत्र में बरकरार रखे परताब बाईश्याव जी आप छेत्र में Congress का नेतरोत करती है Congress की बलोग अध्यच में चुनाव नवंबर दिसंबर में तक्रीवन आने वाले हैं कुछी समय में आचर सहनिता काूर येजन होने वाला आई और अच्छी तैयारी करके बैठी है और इस बार हम पूर्ण बवमत से सरकार बनाएंगे पिछली वार की तरह हैं सरकार नहीं बनेगी और रहा अमारा रामनिवास जी का टिगेट का सवाल तो उनको टिगेट फाइनल है और अच्छे मतों से वो इस बार जीत रहे हैं ऐसी तैयारीया तो सर पिछली वार भी रही होंगी 2018 में इसी तरह की देखने में आयदा सर काफी चेत्र में ठीक रहा था कांग्रेस का प्रदर्शन लेकिन जो आपका ग्रह चेत्र है जहां आपका जो ग्रह चेत्र माना जाता है उसमां कॉंग्रेस कुछ पिछली उइनेजर सब्सक्राइब तो थोड़ी सी बीजेपी ने जनता को गुम्राव किया उन्होंने अस्वासन गल्त दिये अलाकि बीजेपी की सभी अस्वासन खोकले और बादे इन रहते हैं और थोड़ा सा रामनेवाद जी का मन पाल्टी ने दोनों तरफ बांड दिया था कि उनको साव अध्यक्त बना दिया था तो वह प्रदेश को भी देख रहे थे इसलिए उनका थोड़ा सा यहां चेत्र में ब्रमन कम हुआ था बाच्पा सर लगातार प्रयत्न सील हो चुकी है लगातार दोरे हो रहे हैं तमाम सारी योजना है सिवरा सिंग्चुआं जी लॉंच कर चुक कि इसने यह एन वक्त अब टाइम आगया एक मेने के बाद आगर आचार साहिंता लगती है और यह काम तो करेगी नहीं गोष्णाइं करके और चली जाएगी तो यह गोष्णा भी के कहला रही है तो इसलिए उसमें कोई दंबाली बात नहीं है इनके गोष्णाओं से और इ जूटी गोष्णाइं करते हैं जूटे इनारियल फोड़ते हैं यह कराल पे भी इन्होंने नगर पंचात बनाने का दो तीन वार आश्वासन दे चुके हैं लेकिन अभी तक कोई कारवाई नहीं कर पा रहा है यह से इनके कई मुद्दे हैं यहां का बर्तमान विदाइक सि आदास होता है जेपुर से गवालियर से गौना से सीपरी से सभी साइड से बसे आती है तो यात्रियों को बाथरूम में जाने में दिखते हैं उनको खुले में जाके सोचाला बैठना पड़ रहा है जन्पत पंचात ने बश्टेंट बना तो बना कर तो दिया है सर इसमें क और किस डंग से बैठे हों मैं जो लाड़ी बेना योजना आई जिसमें सवी मैलाओं को पैसे दिये जा रहे रहे हैं इस योजना में इप लाड़ी बेना शरफ नों पूर्ण पहुमत की सरकार बनाएगी और आपके जो कांग्रेस के दिगज नेता है सर गोबिन सिंग जी काई नेताओं को उन्हें के गड़ में आराने की बात इस बार वो कर रहे हैं और उन्होंने इसके लिए अपने मंत्रियों को भी प्रचार पर लगा दिया क्या लगता है सर इस बार इन दिगजों के दिगजों के नसीब में आ रहाएगी या नहीं आएगी दिगज तो इन से आज से क्या 33-44 साल हो गए इनको और जब से यह बराबर तागत लगा रहे हैं यह तो 20 साल से सरकार में यह 20 साल से पहले भी वह कॉंग्रेस की सरकार में बिदाइक रह चुके हैं मंत्री भी गोविन सिंग जी तो यह उन तक तो पहुंची नहीं पाएंगे कि उनको अरानी की सोच है यह तो इनकी मान सकता है गवालिर चंबल संबाग से सराप हैं गवालिर चंबल संबाग में इस वार कैसे प्रदर्शन रहेगा बीजीपी का सबसे खराब प् पूरी तरह से अतास हो रही है और इसलिए अभी-अभी अमिसा का पांस्तारिक में यहनों ने प्रोग्राम भी रखा था ने उसका रतियात्रा का तो भी इनको फिलो हो गया उसमें याने की पब्लिक कम आने के बज़े से अमिसा जी ने गवालियों से रेटन चले गया रहे पर सर देखा जा रहा है कई जग्या पत्धरा हो रहे हैं कई जगे काले जंडे देखाए जा रहे हैं क्या नजरीया लग रहा है ऑ ses कई कान्ग्रिस कि ये नहिंत 60 अたいकरों से और जो पर चोरी पंृटम मेंहें के सरकार यह तो उन्हों ने जित्तह बाने किया तो उन्हें को तत्का लागू कर दियो है थो लोनों किसानों के 20,000,000 ब्रुद तक उन्हों माप लाइट Wahr स्वाइट अन्हों ने फिरी एख किर्शी का बिल उन्होंने अहप कर दिया था इस पार विए उनके जो जब मुद्दे हैं तो उन्होंने गेस सेलंडर को जो आज 1200 रुपे में आम आदमी खरीद रहा है उसको 500 रुपे में देंगे वह और यह लाइट का बिल 100 तक तो फिरी करी दिया इससे उपर जाएगा तो 200 यूनिट को आप में कर देंगे और अपना किर्शी की जो यूनिट है उसको भी यह करेंगे कांग्रेस सर एक में देख रहे हैं चेतर में नारी सम्मान योजना के फॉम बरबारी है बढ़ चड़कर फॉम भरी भी जा रहे हैं क्या सरी अगर सरकार बनती है तो यह जो फॉ आघए तो उनको सब ने यह को नई आए तो उनको भी फॉरंबर बर्बाक है और उनको पात्रताम के लिया जाएगा और उनको सब को प्याइमेंट मिले अचने तो तो भी मुकाबला तो क्या मुकाबला सर कड़ा नहीं हो जाएगा इस वार अगर आद्वासी को भी टिकेट नहीं दिया और यह सामान वर को अगर टिकेट पह लाते हैं तो भी मुकाबला याना कि 12 बज़े के बाद कोई भी जो केंडेट खड़ा होगा वह 12 बज़े के बाद ही आरके और आपने घर को बापिस आजाएगा कांटिंग को छोड़े आएगा अभी बीज़े पी पे तो बेज़े पर व्यदान सभा के लिए कोई केंडेट ही नहीं मिल रहा है शोपर के लिए भी बड़ी मुश्कल से बावु जंडेल के समक्त में आज गोशना किये बेज़े वर्गी जी की और अभी यहां बेज़े प अभी पर देश में सरकार तमाम योजना अलाइस शिवराज सिंग्चोहन केती है हमारी सरकार कानून का राज संगठन मजबूत है तो क्या सर यह बात है जनता को नहीं रिजाएंगे पूर्ण पूर्ण बगुमत सरेंट फिरसे नहीं मिल पाएगा क्या नहीं उनको इस चाल सन चार सेम्या प्यवह है पत्वारी बढ़ती में ये लिस्ट हैं मास्टरों की बढ़ती में ये लिफ्ट है और एम एजूकेशन के बारे में यहां की लड़कcious lawn को यह पता नहीं कि अप्नी राजधानी को कौन शीए यह तीछरे नमर पर रह आते हैं कि मा राये माकाल का सवा सब्तरिशी की इन्हों ने इत्ता विष्टाचार किया कि वह एक आंधी यह नहीं देख पाई इसमें सब्त लोग को चले गए सब्तरिशी वाली बात तो हुए थी कि वह मुर्तियां खंडेत हो गई ती और भी सर बाते हैं आपके शोपर में वह रेलवे की कहना है कि बड़ी रेल लाइन आईगी अटल प्रोग्रे अटल आईवे निकलेगा यह चीजह आपकी जनता के लिए तो कहीं नहीं बिकास लाएं अपने मादोपर से जोड़ रहे हैं फेक्ट्री वगेर आज तक कोई भी फेक्ट्री नहीं लगा पाएं पिछली वर्ष में यहां मोदी जी आयते तो इस छेत्र की जनता ने बहुत आसाइन लगाएं थी कि कोई ने कोई बड़ा प्रोजेक्ट यहां लगा के जाएंगे ज प्रदान मंत्री मोदी जी मोदी जी आये तो सर वह चीते की सोगात दे कर गए चेत्र का नाम रूशन तो करके गए सर चीते की सोगात मैं उन्होंने कुछ किया नहीं है और चीते दिये उसमें से 60% चीते तो खतम हो गए आड़नों चीते अगर देखा जाए तो शेडूल का वोट देगा सर फिर नहीं यह भी सोच गलते बीजेपी की और अब ना देगा ट्राइवल चेत्र है यह जिनिशित है थोड़ा सा ने सिक्षा के एजूकेशन में पिछड़ हुआ चेत्र है यह कराल लेकिन यहां आदवाशी बाई-लोगों के साथ मैं गुशरकार है याने क रमदाओ अत्याचार करिए इनके साथ में यहां देखाओ और में बितरवार में विनके साथ एक दृवारा च्चार और सीरह में वी-समीछर की सागरों में विदेभी जट लोग जो आदवाशी भाई लोग हैं तो वो क्याद कहां से मजदूरी पर डिपेंड करते हैं उनको यह नरेगा से मजदूरी नहीं जला पा रहे हैं वो यहां से हर सीजन में यहांने के पलयान करते हैं डान लगाने राष्तान जाते हैं मजदूरी करने के लिए जैपूर जा सब्सक्राइब और सिंदिया जी पर एक बड़ा गंबीर आरुप लगाया कि यह जोड़ तोड़ की सरकार इनना बनाई है यह माँ प्रेश्टाचारी सरकार है ऐसा क्या हुआ है सब्सक्राइब कि शिंदिया जैसे एमांदार चभीके नेता को वाज ब्रेश्टाचारी नेता उन्हें के बीजेपी के बिदाय के रहे हैं देखो यह तो थोड़ी सी सिंदिया जी की गल्ती रही कि इन्हों ने अपना जो जनम से थे कॉंग्रेस छोड़के शिंद्या जी इनके साथ आगर उसमें गए जब इनको पता पड़ा के बीजेपी तो सबसे ज़्यादे ब्रश्ट सरकार बैठी है इसमें तो हर आदमी जित्ते नेता जा रहा है वो सब ब्रश्ट है सब अपने कमिशन लेते हैं तो इस तरीके से रगवंशी जी ने बापिस अपना अपनी जा धर बापशी के लिए बापिस आएं पूरे अर्छे प्रश्ट में चुनाव के एन वक्त से पहले बिजली की कि कुछ कमी कर दी गई है मद्य प्रश्ट पर 200 केता है कि उत्मादन नहीं हो पा रहाए इसलिए बिजली को घटाय जा रहा है किसान कहते है कि इस वक्त बिज तो इस टेम में पहले 10 गंटा बिजली आती थी विछली वर्स में जा इस साल इनों ने जैसे अभी दान की फसल में पानी चालू करने की इस्तिती आई तो इनों ने इसको तीन गंटा बिना उसके कटोती में डाल दी अब यह सात गंटे के बिजली में भी तमाम अर्चने आया दे चुकी है लेकिन यह लाइट वाले और सरकार और प्रसासन दोनों इसमें ध्यान नहीं दे रहे हैं कास्टगार के अंदर बहुत इसका गुशां और गुशे के साथ साथ में उनको नुक्सान भी ज्यादा उठाना पड़ रहे हैं सर आपने तमाम सारी बात हैं हमें बता पड़ रहे हैं लेकिन बीजेपी को अंदूरनी मुकाबले तीर करने पड़ रहे हैं सिवराज बाजपा से भी उनका मुकाबला हो रहा है मैं महराज बाजपा से भी सिंधिया जी बाजपा से भी हो रहा है और जो नाराज बाजपा तीसरा ग्रूप इनका तो उनसे भी हो इसलिए अभी तो इनको केंडेट डूने में टेम लगेगा हो सकता है कि आचार साहिता के बाद ये केंडेट तैयार कर पाएं कितनी सीटें सर कॉंग्रेस इस बार लेकर आ रही है इस वार हम दोसों के करीब एक सो पचास से दोसों के बीच में सीटें आएंगे सबसे पहले और हम लोगों का भी ये दवाब रहेगा कि सबसे पहले इसको नगर पंचात बनाएं इसके साथ साथ में जित्ती भी यह नहीं गोषणा एक अमनाज जी कर रहे हैं से गेस सलंडर किये कर्द माफी किये लाइट किये उनको भी उनसे लागू तत्काल करवाएंगे कराल छेत्र के लिए रहा इसके साथ में जो अधूरा बसे स्टन का कार पड़ा वहां की दुका जाएं मोटर ओपरेटर वहां बैठे करें तो यह के गरीब लोगों को रोजगार मिले हमारे साथ जुड़ेते प्रताफ सिंग कुसवाजी इन्होंने तमाम लंबी सिंकलाओं के जवाब दिये इन्होंने पूर्ण वहमत सरकार बनने का दावा किया है अब अन्तत्य चुना